हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABP live app.
हम इस वक्त Shiv vihar इलाके में खड़े हैं। इस इलाके में मैं ये गली दिखाना चाहूंगा, जहां तक नजर जा रही है सिर्फ बर्बादी और सिर्फ तबाही नजर आ रही है। आप ये देख सकते हैं, ये घरों के अंदर के खाने पीने के कनस्तर हैं, इन तक को फूंक दिया गया है। जहां नजर जा रही है, ये एक दुकान दिखाना चाहूंगा, ये एक दुकान है। इस दुकान को पूरी तरह से पहले लूटा गया है, लूटने के बाद इसमें आग लगा दी गई है। आइए और आगे की तस्वीरें हम आपको दिखाते हैं। ये हमारे साथ एक शख्स मौजूद हैं, क्या नाम है आपका?
जी उमाकांत।
उमाकांत जी, आप यहीं रहते हैं?
जी।
कौन सा घर है आपका?
जी ये रहा।
ये जिस घर में आग लगाई गई है। अच्छा, क्या हुआ था? आइए आप हमारे साथ और बताइए क्या हुआ था उस वक्त।
जी मैं अंदर ही था, मैं अंदर था और बच्चे भी साथ में थे। और जैसे इन्होंने ये आप देख रहे होंगे यहाँ से पथराव स्टार्ट हुआ और ये पथराव करते रहे कंटिन्यू।
हाँ,
मैंने उनसे बोला कि मुझे निकल जाने दीजिए, लेकिन फिर भी उन्होंने मुझे नहीं निकलने दिया। फिर उन्होंने ये कहा था मुझसे कि आज हम इनको जिंदा जला देंगे।
यकीन नहीं होता, ये देश की राजधानी दिल्ली का हाल है। ये जिनसे अभी मैं बात कर रहा था, यही इनका घर है। इस शटर के अंदर पूरी तरह से, इस शटर के अंदर जितना भी सामान है जलाया गया है। ये इसी कंपाउंड में ऊपर रहते हैं। इसके अलावा कुछ और तस्वीरें, ये देखिए कितनी दर्दनाक तस्वीरें हैं। ये कुछ बच्चों के कार्टून और ये जो एक चप्पल यहाँ पे पड़ी है, ये किसी बच्चे की है। तरस आता है और हैरानी होती है कि हम 21वीं सदी में हैं और वहां पर हमें इस तरह की तस्वीरों का सामना करना पड़ रहा है। एक दूसरे की खून के प्यासे थे जैसा यहाँ लोग बता रहे हैं, और शायद ये भगदड़ के वक्त की तस्वीरें हैं जिस वक्त यहाँ हिंसा हो रही थी।
मैं अंदर ही था और लगा दी गई, पूरा गेट तोड़ दिया गया।
ये बताइए, अच्छा ये आपके घर के अंदर के घुसने का की जगह है, आइए आप अंदर आइए, आप लोग प्लीज बाहर आइए। ये बताइए कि आप इसी रास्ते से आपके घर के अंदर घुसते हैं?
से जाता हूँ, कैमरे लगे हुए थे, कैमरे तोड़ दिए गए हैं, आप देख सकते हैं कैमरे लगे हुए थे और ये सारे कैमरे को पहले तोड़ा गया है। स्ट्रीट लाइट थी यहाँ पे, पहले स्ट्रीट लाइट को भी फोड़ा गया है ताकि अंधेरा हो जाए।
अच्छा, जिस वक्त ये सब चल रहा था आप मौजूद थे?
जी बिल्कुल, मैं ऊपर था उस टाइम पे।
क्या चल रहा था दिमाग में? क्या
दिमाग में कुछ नहीं जी, मैं तो घबराया हुआ था। और रास्ते पे यहाँ पे जो आपने देखा होगा शीशे टूटे हुए हैं, पत्थर पे पत्थर फेंके जा रहे थे, पटिया तोड़ तोड़ करके। और
देखिए, जहां तक आपको मैं देख रहा हूं आप बहुत डरे हुए हैं। हमसे किसी तरह की मदद आपको अगर चाहिए हम मौजूद हैं। आपको यहाँ से अगर बाहर जाना हो, आपको किसी चीज की जरूरत हो, आप हमसे कह सकते हैं।
नहीं, अभी हम जी अभी तो हम महफूज हैं यहाँ पर जैसे कि स्थिति है, लेकिन फिर भी ऐसा होता है कई बार कि रात में भी कोई आ जाता है, 10-12 लोगों का जुट एकदम आ जाता है, रात में करते हैं ऐसी सारी चीजें ये।
वाकई हैरानी होती है। कुछ तस्वीरें देखिए। बिल्कुल आइए, एक शख्स और है हमारे साथ, इनसे बात करते हैं। ये बताइए कि क्या कहना चाहते हैं
हम ये कहना चाहते हैं, जो शांति जो पहले थी वो नहीं है, और यहाँ पे इतनी बुरी हालत कर रखी है लोग बागों की कि बस अपने घरों को छोड़ के भागे हुए।
घर से बाहर निकलने में भी डर लगता है, घर से बाहर निकलने में भी डर लग रहा है यहाँ।
आप? यकीन नहीं होता, ये देश की राजधानी की तस्वीरें हैं। वाकई बहुत हैरान करने वाली ये तस्वीरें हैं। 21वीं सदी का ये भारत है जिसमें इस तरह की तस्वीरें देखने को मिल रही हैं। लोग डरे हुए हैं, लोग बेहद डरे हुए यहाँ हैं, घरों से बाहर नहीं निकल रहे हैं। ये वो गलियां हैं जहां पे अब से पहले शायद मीडिया नहीं पहुंच पाई थी, कोई यहां नहीं पहुंच पाया था। इन घरों में, ज्यादातर घरों में लोग डर के मारे अंदर हैं। कुछ घरों में इस गली में और घुसने की कोशिश करते हैं। पूरी तरह से सन्नाटा फैला हुआ है इन घरों में। वाकई बहुत हैरानी होती है। यहाँ पे कवरेज करना भी बहुत आसान नहीं है, बहुत संवेदनशील है। आप यहाँ पे सच दिखाने की भारी कीमत आपको चुकानी पड़ सकती है। ये देखिए, ये गलियां हैं, ये एक घर का नज़ारा है, इस घर को लूटा गया है। और ये तस्वीर देखिए, इंसानों के रहने की जगह पे आज देश की राजधानी दिल्ली की ये तस्वीरें हैं। इस घर में कभी आदमी रहते थे और फिलहाल यहाँ अब जानवर रह रहे हैं। शायद जानवरों ने ही इस घर का ये हाल किया हुआ है। ये देखिए तस्वीरें, ये खाने का सामान है, ये खाने का सामान है यहाँ पे पड़ा हुआ है। ये एक प्लेट है जिसमें कुछ खाने की चीजें पड़ी हुई हैं। जिस वक्त शायद ये सब चल रहा था, ये एक बटुआ पड़ा हुआ है। इसी गली में आगे चलते हैं। ये देखिए, एक घर ये है, इसको भी फूंक दिया गया है। वाकई इंसानियत को शर्मसार करने वाली तस्वीरें हैं। कुछ भी नहीं बचा है इसमें, जितना भी सामान था सब जला दिया गया है, सारा सामान खत्म कर दिया गया है। 21वीं सदी का भारत है। और देखिए, आपको कुछ और घरों को दिखाते हैं। इन सकरी गलियों में अभी भी जितनी पुलिस मौजूद है बाहर, फोर्स भी इन गलियों में अभी तक नहीं आ रही है, नहीं आ पा रही है। कुछ ये हमें बता रहे हैं कि शायद एक दो बार आई है, लेकिन जिस वक्त ये मंजर चल रहा था शायद पुलिस यहाँ नहीं पहुंच पा रही थी। इन तस्वीरों को देखिए, ये मोटरसाइकिल है, ये मोटरसाइकिल शायद इस घर में रहने वाले लोगों की है। इसके अंदर हम चल के आपको दिखाने की कोशिश करते हैं।
अंदर भी एक गाड़ी खड़ी है, काफी सामान हमें दिख रहा है। ये दो कमरे का मकान दिख रहा है, शायद ऊपर भी कोई रहता था। अंदर से इसको जलाया गया है। कोई भी सामान, जहां तक मैं देख पा रहा हूं, कोई भी सामान, हालांकि अंदर जाने की हालत नहीं है क्योंकि धुएं और उसकी स्मेल जो है उससे अंदर जा पाना बहुत मुश्किल लग रहा है। आप सोच सकते हैं कि इस वक्त जो भी परिवार इन घरों में मौजूद थे, आप ये तस्वीर देखिए, ये देखिए, इस घर का आप नज़ारा देखिए। इस घर के अंदर मैं आपको ले चलने की कोशिश करता हूं। ये देखिए, हर एक सामान को तोड़ा फोड़ा गया है। देखते हैं, ये इसके अंदर पूरी तरह से इसको फूंक दिया गया है इस घर को। कुछ निशान बचे हैं। एक पर्स मुझे ये सामने दिख रहा है, मैं अपने कैमरा पर्सन से कहूंगा उसे दिखाने की कोशिश करें। ये पर्स सामने दिख रहा है, यानी कि भागते वक्त जो जितना लेके भाग पाया वो भाग पाया। सवाल इसमें किसी समुदाय या किसी व्यक्ति का नहीं है। दंगा दंगा होता है, हिंसा हिंसा होती है, चाहे वो कोई समुदाय करे, कोई भी व्यक्ति हो। कम से कम इस तरह की तस्वीरें जो हैं वो इंसानियत को शोभा नहीं देती। इस गली में जितना भी हम अंदर जाएं, वाकई दिल दहला देने वाली तस्वीरें यहाँ पे हमें नजर आ रही हैं, वाकई खौफनाक करने वाली तस्वीरें आ रही हैं। यहाँ के कुछ लोकल लोगों ने हमें बाहर बताया कि शायद इन गलियों में जाना सुरक्षित नहीं है, लेकिन हमने फैसला किया कि हम इन तस्वीरों को आप तक पहुंचाएंगे। और ये मंजर, पूरी पूरी गलियां यहाँ निकलने की जगह नहीं होती थी, यहाँ बच्चे खेला करते थे। और आज इन तस्वीरों को आप देख सकते हैं कि इन तस्वीरों का क्या हाल है। जूते फैले हुए हैं, चप्पल फैली हुई है, खाने का सामान बिखरा पड़ा है, जो जैसे भाग पाया। ये देखिए, ये एक चप्पल पड़ी हुई है, ये किसी बच्चे की लग रही है। बहुत हैरानी होती है और शर्म आती है कि इस तरह की तस्वीरें हमें कैद करके और आप तक पहुंचानी पड़ रही हैं। एक इस घर में हम घुसने की कोशिश करते हैं। देखिए, ये एक परिवार है जिसका सामान यहाँ बिखरा हुआ है। ये मेरा भैया का एक स्टिकर, ये किसी बच्चे ने शायद बनाया होगा। और इस पूरे घर के हालात को आप देखिए, सारे सामान को तोड़ा गया है। जहां तक इसमें नजर जाती है वहां तक सिर्फ तबाही दिखती है। ये एक सर्टिफिकेट है किसी बच्चे का। आप ये देखिए, ये सर्टिफिकेट कभी इस बच्चे के लिए बहुत ही कीमती चीज हुआ करती थी, लेकिन इस दंगे की आग में ये सर्टिफिकेट जो है, एक बच्चे के स्कूल का सर्टिफिकेट है, वो यहाँ पड़ा हुआ है। ये बच्चा किस क्लास का है, मैं एक बार पढ़ के देखने की कोशिश करता हूँ। क्लास 6 के बच्चे की ये सर्टिफिकेट है, कक्षा 6 का बच्चा जिसका सर्टिफिकेट है इस वक्त ये पड़ा हुआ है। तमाम इस घर की चीजें बिखरी हुई हैं, पड़ी हुई हैं और जहां तक नजर जाती है, जहां तक नजर जाती है, ये एक दूध का पैकेट है। देखिए, नमस्ते इंडिया लिखा हुआ है, ये अभी फाड़ा भी नहीं गया है, ये फिलहाल इन सड़कों पर पड़ा है। तमाम लोग मुझे बाहर यहाँ पे कह रहे थे कि इन गलियों में आप मत जाइए, यहाँ जाना सुरक्षित नहीं है, लेकिन ये ज़रूरी था कि इन तस्वीरों को देखा जाए और इन तस्वीरों के ज़रिए ये समझा जाए कि आखिर दंगे का मजहब होता क्या है। बचपन में मेरे शिक्षकों ने कुछ किताबें पढ़ाई थीं जिसमें एक लाइन मुझे याद है, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। बचपन से हमने ये पढ़ा और धर्म और मजहब के बारे में हमें यही पता है। हमें ये नहीं पता कि जिन लोगों ने भी ये सब किया है उन्होंने इस किताब को पढ़ा या नहीं पढ़ा, लेकिन वाकई बहुत ही हैरान और परेशान करने वाली तस्वीरें यहाँ पर हमें देखने को मिल रही हैं। कैमरामैन ओंकार सिंह के साथ Indrajeet Rai, ABP news, Delhi.
ABP news आपको रखे आगे।
न्यूज चैनल इतिहास की सबसे बड़ी सीरीज।
प्रधानमंत्री सीरीज 2 शनिवार रात 10 बजे।